नमस्कार, मैं हूं निहारिका और आप देख रहे हैं digiana news का खास कार्यक्रम Commonwealth Games news diaries. कल यानी कि 8 अगस्त को Commonwealth Games का आखिरी दिन था। गेम्स के आखिरी दिन भारत ने 4 गोल्ड मेडल अपने नाम किए। आइए विस्तार से देखते हैं कि भारत ने किस अंदाज में Commonwealth Games 2022 को अलविदा कहा। बर्मिंघम Commonwealth Games में भारत 22 गोल्ड मेडल सहित 61 मेडल लेकर चौथे स्थान पर रहा। 2018 गोल्ड कोस्ट गेम्स में हम 26 गोल्ड सहित 66 मेडल के साथ तीसरे स्थान पर थे। यानी 4 साल में भारत के मेडल्स की संख्या घटी जरूर है, वहीं पोजीशन में भी गिरावट आई है। इसके बावजूद इस बार भारत का प्रदर्शन 4 साल पहले की तुलना में बेहतर कहा जा रहा है। ऐसा क्यों है, इसे हम विस्तार से आगे समझेंगे। साथ ही 2022 गेम्स में हर खेल में भारत में प्रदर्शन किए गए तुलना को भी हम 2018 से करेंगे। भारत द्वारा कम मेडल्स जीतने का सीधा कारण है कॉमनवेल्थ में शूटिंग्स का ना होना। शूटिंग Commonwealth Games में भारत के लिए सबसे ज्यादा मेडल जीतने वाला खेल बन सकता था। भारत ने शूटिंग में अब तक 63 गोल्ड सहित 135 मेडल्स जीते हैं। 2018 में हमने शूटिंग में 7 गोल्ड सहित 16 मेडल जीते थे। इस बार शूटिंग Commonwealth Games का हिस्सा नहीं था, यानी भारत के 15 से 16 मेडल तो ऐसे ही कम हो गए थे। इसके बावजूद हमारे एथलीट्स ने पिछली बार के गेम के तुलना में इस बार बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। सिर्फ गोल्ड नहीं, सिल्वर और ब्रॉन्ज भी अच्छी खासी संख्या में भारत की झोली में डाले हैं। इस बार ओवरऑल 5 मेडल की कमी आई है बस। शूटिंग की गैर हाजिरी में इस बार कुश्ती भारत का सबसे अच्छा कामयाब खेल रहा। भारतीय पहलवान 12 इवेंट में उतरे और सभी ने कोई ना कोई मेडल अपने नाम किया। यानी जो भी भारतीय पहलवान बर्मिंघम गया था वह लौटा अपने गले में मेडल लेकर ही है। Commonwealth Games के 11वें दिन भारत को बैडमिंटन में 3 गोल्ड मिले हैं। इसी के साथ साथ टेबल टेनिस में भी भारत ने एक गोल्ड मेडल जीता है। इसके साथ ही भारत अब 22 गोल्ड सहित 61 मेडल लेकर फोर्थ पोजीशन पर आ चुका है। बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु ने विमेन सिंगल्स में और लक्ष्य सेन ने मिक्स सिंगल्स में सुनहरी कामयाबी हासिल की। इसके बाद मेंस डबल्स में आदित्य रॉय और चिराग शेट्टी ने जोड़ी बनाकर अपना फाइनल्स मुकाबला ले जीत लिया है। गोल्ड मेडल मैच में भारतीय जोड़ी ने सेन रेड्डी और वेन सेन को इंग्लैंड की जोड़ी को 21-15 और 21-13 के स्कोर से हराया है।
टेबल टेनिस में भी भारत का कमल खिला है। अचंता शरद कमल ने Commonwealth Games में यह सातवां मेडल जीता है। इससे पहले अचंता शरद कमल Commonwealth Games 2006 के अलावा 2010, 2014, 2018 में भी अपना मेडल जीत चुके हैं। इस तरह उन्होंने लगातार पांचवें Commonwealth Games में अपना मेडल जीता है। अचंता शरद कमल ने सबसे पहले साल 2006 में मेलबर्न में Commonwealth Games जो आयोजित हुआ था उसमें अपना मेडल जीता था। बहरहाल अचंता शरद कमल ने 40 साल की उम्र में यह गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रच दिया है। Commonwealth Games 2022 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने सिल्वर मेडल देश की झोली में डाला है। चाहे भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया से हारी हो, लेकिन टीम को सिल्वर मेडल जो पहुंचा है वह खिलाड़ियों के लिए गोल्ड से कम नहीं है। हालांकि पुरुष हॉकी टीम को सिल्वर से संतोष करना पड़ा। भारत को फाइनल्स में ऑस्ट्रेलिया ने सात शून्य से शिकस्त दी। यह भारत का तीसरा सिल्वर है। भारतीय टीम कभी गोल्ड नहीं ला सकी है। वहीं ऑस्ट्रेलिया का यह लगातार सातवां गोल्ड मेडल है। देखा जाए तो भारत के मेडल की संख्या जरूर गिरी है, लेकिन भारतीय खिलाड़ियों का प्रदर्शन काबिलियत तारीफ रहा है। बैडमिंटन हो, कुश्ती हो, क्रिकेट हो, हॉकी हो या फिर पैरा टेबल टेनिस ही क्यों ना हो, भारतीय खिलाड़ियों ने मेडल जीतकर भारत माता की झोली में डाले हैं। इस बार खिलाड़ियों का प्रदर्शन देख भारतीय नागरिक द्वारा लगातार उनकी सफलता की मंगल कामनाएं भी की जा रही थी। तो यह थी बर्मिंघम में आयोजित Commonwealth Games से जुड़ी कुछ खास खबरें। अगली बार फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी बड़े इवेंट्स के updates के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाजत और देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए digiana news के साथ।